नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम देख रहे हैं class 9 maths में जो Chapter-1 है Number Systems में एक्सरसाइज 1.5 का फिफ्थ नंबर क्वेश्चन। ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का फिफ्थ नंबर क्वेश्चन। तो देखिए क्या कह रहा है फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में, Rationlise करना है the denominator of the following. ठीक है, कि हमें Rationlise करना है डिनोमिनेटर का, किसका, ऑफ द फॉलोइंग। ये जो फॉलोइंग नीचे जो दे रखे हैं क्वेश्चन, ठीक है, इनका Rationlise करना है। Rationlise का मतलब ये होता है कि जो डिनोमिनेटर है ना उसको रैशनल नंबर में लाना पड़ता है। ठीक है, तो इससे रिलेटिव जो Basic Concepts की जो वीडियो थी वो मैं आपको पहले ही प्रोवाइड करवा चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप वो वीडियो जरूर देख रहे हैं, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी आराम से। ठीक है, तो देखिए Rationlise the denominator, denominator यानी कि ये नीचे वाले। ठीक है, तो देखिए कैसे इनको solve करते हैं, बढ़िया करके चार पार्ट हैं। तो देखिए पहला पार्ट लेते हैं, तो डिनोमिनेटर का हमें क्या करना है, Rationlise करना है। तो देखिए अंडर रूट सेवन है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अंडर रूट सेवन और अंडर रूट सेवन से क्या कर देंगे, ऊपर भी और नीचे भी क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। भैया ऐसा क्यों करते हैं, भैया आप देखेंगे कि root seven upon root seven कितना आएगा, भैया आप देखिए खुद देखिए वन ही तो आएगा, यानी कि इस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। ये दोनों आपस में मतलब कट जाएंगे, या इसका वैल्यू वन रख दो भाई, रूट एस से रूट सेवन कट जाएगा तो कितना बचा वन, और वन की इंटू होगी इससे तो यही तो आ रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ा। तो रूट सेवन से ऊपर भी मल्टीप्लाई, यानी कि numerator and denominator both of multiply by root seven, आप लिख सकते हैं लैंग्वेज में भी। ठीक है, तो रूट सेवन की इंटू वन से होगी तो कितना आ गया आपका, रूट सेवन वन जा रूट सेवन, और आपको बता रखा है रूट सेवन की इंटू अगर मैं किससे करता हूँ, रूट सेवन से करता हूँ तो रिजल्ट क्या मिलता है, सिंपली सेवन आपको मिलेगा। ठीक है, root seven into root seven result क्या मिला, सिंपल सेवन। ठीक है, आपको ये पता होगा root seven into root seven या root two into root two कितना होगा, टू होगा, root three and root three कितना होगा, थ्री होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये पहला क्वेश्चन आपका डन हो चुका है, यानी कि Rationlise हो चुका है। कैसे, क्योंकि जो डिनोमिनेटर है ना वो रैशनल नंबर आ गया। देखिए सेवन कैसा नंबर है, रैशनल नंबर। चलिए आते हैं अब सेकंड नंबर पार्ट पे। सेकंड नंबर पार्ट हम नोट कर लेते हैं। ठीक है, तो देखिए ये हमने देखिए ये हमने सेकंड नंबर पार्ट नोट कर लिया। ठीक है, root seven minus root six. तो देखिए इसका Rationlise करने के लिए हम क्या करते हैं, ध्यान से देखिए कि इसका Rationlise करने के लिए हम क्या करेंगे। देखिए root seven minus root six है, तो ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई करते हैं, मैंने कहा अगर माइनस होगा तो क्या लेंगे हम, प्लस लेंगे, तभी वो क्या बनेगा, नीचे रैशनल नंबर बन पाएगा। आप माइनस ही मत लें, क्योंकि माइनस लेंगे तो गलत हो जाएगा। ठीक है, मैंने क्या लगा दिया इन पे, ब्रैकेट का यूज कर लिया। ठीक है, थोड़ा अच्छा दिखने के लिए, ताकि कंफ्यूजन से बचा जा सके।
तो देखिए माइनस के लिए तो हम प्लस से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, अगर प्लस होता तो हम माइनस ले लेते हैं, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि आपको पता है यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगने वाला है, भाई फॉर्मूला लगने वाला है ए माइनस बी और ए प्लस बी वाला फॉर्मूला। क्या होता है भाई, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, ठीक है। तो ये वाला इसमें फॉर्मूला या जो आइडेंटिटीज है वो लगने वाली है, क्लियर है। तो देखिए इससे इससे ये पूरा पूरा कट जाएगा तो फर्क कुछ नहीं पड़ा, इसका वैल्यू कितना होगा, वन ही होगा, तो बचा तो वही, तो बिल्कुल सही किया हुआ है। तो both numerator and denominator multiply by root seven plus root six, आप लैंग्वेज लिख सकते हैं। माइनस होगा तो प्लस करना पड़ेगा, प्लस होगा तो माइनस करना पड़ेगा। अगर माइनस से करोगे तो ये नीचे कभी भी रैशनल नंबर नहीं बन पाएगा, उसको तो हम Rationlise नहीं बोलते हैं। Rationlise का मतलब ये होता है कि डिनोमिनेटर को हमें क्या बनाना है, एक रैशनल नंबर लाना है। देखिए ठीक है, तो देखिए यहाँ तक आपका हो गया, इंटू करेंगे वन के साथ तो आपका वही आ जाएगा, यानी कि root seven plus root six आपका हो जाएगा, ठीक है। नीचे a minus b a plus b करेंगे तो ए, ए का स्क्वायर यानी कि रूट सेवन का स्क्वायर माइनस बी, बी मतलब रूट सिक्स का स्क्वायर, ठीक है, इतना हो गया आपका। और भी इसको solve करेंगे तो root seven plus root six. अब आप आपको बता रखा है मैंने कि भाई जैसे कि अभी बोला अभी root seven into root seven कितना होता है, सेवन होता है। भाई कैसे होता है सेवन, आपको बता रखा है कि रूट सेवन का क्या हो गया, दो बार हो गया, तो हम स्क्वायर कर सकते हैं। तो इस स्क्वायर रूट का मतलब क्या होता है कि जो पावर है एक्चुअली वो कितनी है, वन अपॉन टू है और होल पावर टू है, ये आपस में क्या हो जाते हैं मल्टीप्लाई, यानी कि one upon two into two, two से टू कैंसिल, तो सेवन की पावर वन मीन्स केवल सेवन। तो समझ में आया कैसे होता है कि इसका भी सेवन आता है इसका भी सेवन आ जाएगा, यानी कि हम सिंपल बोल सकते हैं स्क्वायर से रूट क्या हो गया, कैंसिल हो गया, सिंपल सेवन बच गया, ठीक है। तो नीचे जो आपको दिख रहा होगा रूट सेवन का स्क्वायर, ये सिंपली आ जाएगा आपका सेवन, और रूट सिक्स का स्क्वायर भी क्या आ जाएगा सिंपल सिक्स, स्क्वायर से रूट कैंसिल। तो आप फाइनल आंसर देखेंगे root six plus root six, root seven plus root six upon में कितना आ गया वन, और अगर आप इस वन को ना भी लिखे तो कोई ज़रूरत नहीं है, सिंपल ये आपका आ गया रूट सिक्स आंसर आ गया। तो कहने का मतलब जो डिनोमिनेटर था वो एक रैशनल नंबर आ चुका है वन, वन कैसा नंबर है, रैशनल नंबर है, ठीक है। तो चलिए आते हैं थर्ड पार्ट पे, ठीक है। तो देखिए थर्ड पार्ट नोट कर लेता हूं मैं। थर्ड पार्ट है one upon under root five plus under root two, ठीक है। तो ये हमने थर्ड पार्ट नोट कर लिया, क्लियर। तो देखिए हम फिर से क्या करेंगे, बोथ न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, ठीक है, बोथ न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर आप लिख सकते हैं लैंग्वेज, अगर आपको कोई दिक्कत है याद करने में, ठीक है, तो आप ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है, कि भाई हमने क्या किया, बोथ न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर क्या मल्टीप्लाई बाय रूट फाइव प्लस के लिए क्या करेंगे, मैंने कहा माइनस से करना, जैसे अभी माइनस था ना तो हमने किससे किया, प्लस से किया पिछले वाले क्वेश्चन में, तो यहाँ पे प्लस है तो आप माइनस से करें। मैंने कहा इन पे क्या लगा दें आप, इन पे आप ब्रैकेट लगा दें, ठीक है।
तो चलिए ऊपर तो वही हो गया, वन की टू करेंगे तो यही आ जाएगा under root five minus under root two आ गया। नीचे देखिए वही हो गया a plus b a minus b. अभी बताया आपको पीछे फॉर्मूला ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है। इस तरह से आपने कर लिया। तो ऊपर तो कोई चेंजेस नहीं होगा, यानी कि वही रहेगा root five minus root two upon में रूट स्क्वायर से रूट क्या हो गया कैंसिल, फाइव बचा यहाँ टू बचा, ठीक है। तो आप फाइनल देखेंगे root five minus root two, five minus two कितना आ गया, थ्री आ गया। तो देखिए थ्री कैसा है, रैशनल नंबर है, तो ये हो गया इसका Rationlise, किसका, डिनोमिनेटर का। चलिए लास्ट पार्ट है इसका, फोर्थ पार्ट, उसको भी लिख लेते हैं one upon under root seven minus root two. तो इस तरह से हमने फोर्थ पार्ट नोट कर लिया है, ठीक है आपका। तो देखिए कैसे करेंगे, यहाँ पे सेम वही है कि both numerator and denominator multiply by किससे, भाई माइनस है तो क्या लेंगे, हमने कहा प्लस का लेंगे, ठीक है। प्लस का होगा तो माइनस का ले लेंगे, ठीक है। तो हमने माइनस देखा तो इसलिए मैंने ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दी, भाई कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, ये कट जाएगा तो भाई ये, ये वैल्यू कितना होता है, वन ही तो होता है, तो बचा उतना ही, वन की टू करोगे तो यही तो बचा, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, ठीक है। तो देखिए इसकी इंटू वन से होगी क्योंकि इंटू तो नोमरेटर की नोमरेटर से होती है, डिनोमिनेटर की डिनोमिनेटर से। देखिए इनकी इंटू करेंगे तो root seven plus root two आ जाएगा, सिंपल, वन लिखने की जरूरत नहीं है। नीचे क्या बना, a minus b a plus b, तो ए का स्क्वायर माइनस बी, बी मतलब टू का स्क्वायर, ठीक है। अगर आप इसको और भी सॉल्व करें आगे बढ़िया करके, रूट सेवन प्लस टू हो जाएगा, नीचे स्क्वायर से रूट कैंसिल, सेवन टू का स्क्वायर कितना हो गया, फोर हो गया। तो आप फाइनल आंसर देखेंगे तो रूट सेवन प्लस टू और सेवन माइनस फोर कितना होता है, देखिए थ्री होता है। तो ये आपका ये भी Rationlise हो गया, यानी कि जो नीचे है डिनोमिनेटर वो रैशनल नंबर आ चुका है, ठीक है। तो इसमें आपको मैंने फिफ्थ क्वेश्चन बताया, एक्सरसाइज 1.5 का लास्ट क्वेश्चन था, और इसी के साथ आपकी एक्सरसाइज एंड हो चुकी है, ठीक है। और आई होप आपको ये वीडियो भी पसंद आई हो। अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर subscribe करें, share और like करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching this video.